नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप लोग, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन यहाँ से ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी वीडियोज़ का notification आपको मिलता रहे। और दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, आज तक मैंने भी इस अपने चैनल पर नहीं बताया हुआ है और आपने कहीं भी नहीं देखा होगा ना सुना होगा। आपसे रिक्वेस्ट है, जो नम्र निवेदन है, हम्बल रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के निवेदन है, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, फिर आप ए, किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछना आप बंद कर देंगे, ठीक है। लेकिन बावजूद इसके यदि कोई भी दिक्कत परेशानी रहती है तो आप comment करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं और आपको हंड्रेड परसेंट समाधान मिलेगा हमारे पास, और हम आपके comment को ज़रूर पिक करेंगे। दोस्तों कल के डेट में हमने बताया हुआ था जो भारत सरकार का जो Finance मिनिस्ट्री है, यानी भारत सरकार बहुत बड़ी राहत देने जा रही है, तो इसी वीडियो का हम अभी डिटेल से एनालिसिस करेंगे, डिटेल से आपको बताएंगे, एक एक पॉइंट क्लियर होने की हंड्रेड परसेंट गारंटी, कोई बिना किसी वारंटी का। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, और हाँ, इस बात की गारंटी मैं दे रहा हूँ, जो अभी वीडियो को लाइक करेंगे और यदि आपको वीडियो पूरा देखने के बाद पसंद नहीं आए और वो जानकारी नहीं मिले जो चाहिए आपको, तो वीडियो को डिसलाइक करके आप उल्टे पुल्टे comment करके जा सकते हैं। लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा, और क्योंकि आपकी जो समस्या चल रही है वो समस्या की हंड्रेड परसेंट सॉल्व होने की पूरी पूरी गारंटी है। भारत सरकार ने ऐसा सिग्नल दे दिया है, जितना आपने सोचा भी नहीं था उनसे कहीं ज़्यादा दे दी है, बिल्कुल आपको इनडायरेक्टली, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए थंबनेल में आपने देखा बहुत बड़ी राहत, सरकार बहुत बड़ी राहत देने जा रही है। ये एनपीए 180 दिन तक नहीं होगा, यानी आपको मालूम होगा जो अभी जो एनपीए का जो पीरियड है ऑफिशियली RBI का 90 डेज है, लेकिन इसको एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी अप दिन तक यानी एक सौ अस्सी डेज तक, एक सौ अस्सी डेज तक करने की उस पर विचार किया जा रहा है, ठीक है। अब इसको हम क्या बोले, सबसे पहले अब आपको एक लाइन में बताता हूँ, moratorium मिलेगा। मैंने क्या बोला, moratorium मिलेगा। जी हाँ, आपको moratorium हंड्रेड परसेंट मिलेगा। लेकिन moratorium का मतलब क्या होता है यदि आप जान जाएंगे तो फिर आपको मालूम चल जाएगा। Moratorium का मतलब यही होता है दोस्तों, जो आप जब moratorium मिल जाती है आपको तो उस moratorium पीरियड में आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन उस पीरियड का जो ब्याज है, अदर चार्जेज है, टैक्सेस है, वो सब इकट्ठा होता रहता है, वो आपके प्रिंसिपल अमाउंट में जुड़ता रहता है, ठीक है। ये बात। अब बात करते हैं एक सौ अस्सी दिन तक रहा तो और छः महीने तक आपको ये इनडायरेक्टली मिलने के आसार। अब बजट दो हज़ार इक्कीस का जो सरकार सरकारी बजट, भारत सरकार का जो बजट आने वाला है, इस बजट में क्या-क्या प्रावधान होगा। और दूसरी बात, लोन ऐप वाला हैरेसमेंट बंद कर देगा, आपको चिंता लेने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जब एक सौ अस्सी दिन तक एनपीए, एनपीए वाला जब ये हो जाएगी तो फिर क्यों करेगा वो आपको ज़्यादा हैरेसमेंट, ठीक है ना। बस समझ लो बात को ध्यान से देखिए, आपका यदि कहीं भी लोन चल रहा है और जो चाहिए वही मिलेगा आपको। अब सोच लो, अब इसमें हम एक एक जितना थंबनेल में एक एक चीज़ एक्सप्लेन करेंगे अभी हम। अब चलिए, हमने अब अभी तक आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट से अभी तक किसी भी तरह का कोई फाइनल ऑर्डर नहीं आया, आया है, फाइनल जजमेंट नहीं आया है। लेकिन अब अब आ सकता है, लेकिन अभी भी नहीं आएगा, इस बात को तो लिख लो, इस वीक में भी नहीं आने की पूरी की पूरी गारंटी मैं दे रहा हूँ, इस सप्ताह भी नहीं आएगा। अब कब आएगा हम आपको आने वाले वीडियो में बताएंगे, और वीडियो देखते ज़्यादा बताएंगे तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, क्योंकि एक एक पॉइंट आपको सुनना है इस वीडियो में, ठीक है। अभी भी पेंडिंग है ये।
चलिए अब हम आते हैं अपना जो हमने इस वीडियो को बनाने में दोस्तों बहुत रिसर्च लगी है, बहुत कुछ क्लियरिफिकेशन मैंने निकाला हुआ, बहुत सारी चीज़ें। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैंने कवर किया हुआ इस वीडियो में आपके लिए बारह दिसंबर बारह जनवरी 2021 है। इस वीडियो में moratorium, supreme court upcoming supreme court का अपकमिंग ऑर्डर भी होगा, Loan NPA moratorium के पीरियड में एनपीए क्लासिफिकेशन हमने कवर किया है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 2021 जो अमेंडमेंट होने वाली है उसको भी कवर करेंगे, एनपीए क्लासिफिकेशन वाली जो पॉइंट है एक नब्बे दिन से एक सौ अस्सी दिन तक होगा, ये भी हम आपको बताएंगे। और भारत सरकार का फाइनेंस मिनिस्ट्री जो जो बजट लाने वाली लाने जा रही है वो भी। और आपको सबसे जानकर बहुत बड़ी खुशखबरी खुशी होगी, जो इस साल का जो बजट है वो कंप्लीटली क्या होगा, वो पेपरलेस बजट होगा, यानी इसमें किसी भी तरह का पेपर का इस्तेमाल ही नहीं हो, सोच लो। और ये जो है एनपीए क्लासिफिकेशन की न्यू पॉलिसी, ये नई फाइनेंस बिल जो आ रही है 2021 में, इस पर आने की पूरी की पूरी संभावना है, जिस पर भारत सरकार विचार कर रही है। चलिए ये सारी चीज़ का रेफरेंस अभी हम आपको बताएंगे, इधर भी दिया हुआ। अभी इतनी सारी बात क्लियर होगी, लेकिन अभी जो सबसे बड़ी बात क्या है, यदि आपको आपका लोन सपोज करो आज के डेट में एनपीए हो जाता है तो क्या होगा, एनपीए होगा तो फिर बैंक क्या करेगी, बैंक तो खुशी हो जाएगा, बैंक को तो आपका जो मूवेबल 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 प्रॉपर्टीज़ है जिसको रख गिरवी रख के आपने लोन लिया तो वो तो उसको कब्जा करके बेच देगा, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी बात, लेकिन उसके लिए टाइम वगैरह देगा, लेकिन वो तो बात। अभी देखिए जो सबसे बड़ी बात क्या है, जो moratorium मिलेगा, मैंने बताया moratorium मिलेगा आपको। यदि अभी सपोज करो आज के डेट में सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर लिफ्ट कर दे एनपीए, लेकिन अब यही यदि सुप्रीम कोर्ट या भारत सरकार कह दे जो moratorium अभी नहीं हो, ये एनपीए अभी नहीं होगा, अब एनपीए तब होगा जब आप आपका लोन कंटिन्यूसली 180 दिन तक पेमेंट नहीं होगा। क्या होगा, 180 डेज तक पेमेंट नहीं होगा तो एनपीए हो जाएगा। लेकिन अभी क्या है, अभी का जो सिचुएशन है, अभी का जो RBI की जो रूल है, इसके तहत आपका लोन 90 दिन तक कंटिन्यूसली यदि आप पेमेंट नहीं करते हैं वो एनपीए हो जाता है। तो भारत सरकार ने क्या करी है, अभी जो बिल आने वाला है, अभी जो बजट आने वाला है, जो भारत सरकार बोल रही है, देखो भारत सरकार का जो फाइनेंस फाइनेंस मिनिस्ट्री का जो ऑफिशियल है, अधिकारी है, उन्होंने किससे बात करते हुए, मनी कंट्रोल CNBC TV 18 से बात करते हुए कहा, जो इनका सोर्सेज से, यहाँ पर देखिए सबसे पहले देख लीजिए कहा भी है या नहीं कहा, ये देखो government official told money control, समझ रहे बात को। इन्होंने कहा जो अभी की जो 90 डेज का जो नॉर्म्स है इसको हम 120 से 180 दिन तक करने पर विचार किया जाए, सेंटर इज कंसिडरिंग, समझ रहे बात को। तो ये यदि हो जाती है तो अपने आप में बहुत बड़ी बात हो, क्योंकि आपको मालूम होगा 2017 से पहले जो एनपीए का क्लास एनपीए आपका लोन होता था, कंटिन्यूसली यदि आप 180 डेज तक नहीं पे करते हैं लोन, तो आपका लोन क्या हो जाता है, एनपीए हो जाता है, समझ रहे बात को। तो अब फिर वही वाली पॉलिसी ला, वही वाली पॉलिसी भारत सरकार ला रही है, लाने की कोशिश कर रही है, लाने जा रही है, जो आपका लोन कंटिन्यूसली यदि 180 डेज तक नहीं पे करते, यानी सिक्स मंथ सिक्स मंथ तक, तो आपका लोन एनपीए नहीं होगा, ठीक है, 180 दिन के बाद होगा। अब यहाँ पर देखो दो बात इन्वॉल्व हो जाए, एक तो भारत सरकार की ये वाली बात इन्वॉल्व हो जाती है, दूसरी जो सुप्रीम कोर्ट से जो जजमेंट आने वाला है, सुप्रीम कोर्ट से जो फाइनल ऑर्डर यानी फाइनल जजमेंट आने वाला है, उस पर उसका और भारत सरकार की जो ये पॉलिसी, इसका दोनों का क्या इंपैक्ट होगा। देखो इसका बहुत ही ज़बरदस्त रिलेशनशिप है। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से पहले, बिफोर सुप्रीम कोर्ट जजमेंट, भारत सरकार ने ये एक तरह से बोल दो तो घुमा फिरा के डिक्लेरेशन भारत सरकार ने एक सिग्नल दे दी है जो वो अपनी एनपीए का जो नॉर्म्स है उसको 180 दिन तक कर सकती है। मैंने क्या बोला, 180 डेज तक कर सकती है। अब अभी सुप्रीम कोर्ट का इंट्रीम ऑर्डर क्या लगा हुआ, सुप्रीम कोर्ट का इंट्रीम ऑर्डर लगा हुआ है कोई भी लोन एनपीए नहीं होगा तब तक कि जब तक का सुप्रीम कोर्ट का फाइनल जजमेंट नहीं आ जाता है। अब अभी तो फाइनल जजमेंट तो आया नहीं है, इसका मतलब इसको यदि हम मान के चलें, जो आप ये मान के चलो जो जनवरी में तो आपका लोन एनपीए, यानी सपोज करो आप 15 जनवरी 2021 को 21 को सुप्रीम कोर्ट एक अंतिम फैसला दे, ये एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है। यदि सुप्रीम कोर्ट 15 जनवरी को अपना फैसला दे देता है, फाइनल जजमेंट दे देता है, और भारत सरकार अभी कह रही है जो हम 180 दिन तक करने जा रहे हैं, तो यानी 15 जनवरी तक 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 तो आपका लोन एनपीए होगा ही नहीं, एक एग्जाम्पल के तहत। लेकिन अब भारत सरकार बोली 180 डेज तक, यानी अब 15 जनवरी के बाद से जो आपका लोन क्या होगा, 180 दिन तक एनपीए हो नहीं होगा, 15 जनवरी से 180 दिन तक नहीं होगा, यानी जाके आपका जून 15 जून 16 जून के बाद आपका लोन एनपीए होना स्टार्ट होगा, समझ रहे हो। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, यदि आप इसका मतलब समझेंगे तो दोस्तों अपने आप में बहुत बड़ी राहत वाली बात है। अब ये चीज़ भारत सरकार कैसे करेगी, ठीक है, ये चीज़ भारत सरकार ऐसे करेगी, जो यहाँ पर देखोगे तो भारत सरकार क्या कर सकती है, इस आर्टिकल को जब पढ़ोगे तो भारत सरकार क्या करेगी, एक अपनी जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है, जो बीआरए है, ठीक है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, उसमें अमेंडमेंट करेगी। क्या करेगी उसमें, उसमें अमेंडमेंट करेगी, उसमें सुधार करेगी, ठीक है। तो उसमें जब सुधार करेगी तो ये अपने आप में क्या होगा, जो फिर आपका लोन एक सौ अस्सी दिन तक, एक सौ अस्सी दिन तक एनपीए नहीं होगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, समझ रहे बात को। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाएगी दोस्तों। तो ये सारी चीज़ जानने के लिए आप ये आर्टिकल पढ़ सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बता दिया यदि इस चीज़ को आप ध्यान से रखेंगे, यहाँ पर ये वाली जो मनी कंट्रोल ने छापा हुआ अपने हेडिंग में, ये अपने आप में बहुत बड़ी सारा चीज़ यही यहीं पर कहा जाता है। यहाँ पर देख रहे हो, move would require legislative changes. Legislative changes का मतलब क्या हुआ, इसमें RBI लेजिस्लेटिव यानी जो कानून है, जो RBI का जो प्रावधान है, उसमें अभी नाइन्टी डेज है और इसको चेंज करने के लिए संसद में बिल पेश करना पड़ेगा, ठीक है, उसको पास कराना पड़ेगा, और जब पास हो जाएगा तो फिर RBI एक वो फाइनल नियम बन जाएगा, कानून बन जाएगा वो। तो यानी क्या होगा फिर, यानी आपका 180 दिन तक यदि किसी भी लोन का, किसी भी क्रेडिट फैसिलिटी का कंटिन्यूसली रेगुलर रिपेमेंट नहीं होता है, पेमेंट नहीं होता है, तो वो आपका लोन एनपीए 180 दिन तक नहीं होगा। यानी अभी आप ये मान के चलो अभी तक आपका लोन एनपीए हुआ नहीं है, और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एंट्री ऑर्डर लगा हुआ है, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। लेकिन लेकिन मनी कंट्रोल ने एक चीज़ इस आर्टिकल में कर दी है जो जो कन्फ्यूजन क्रिएट कर देती है, लेकिन ऐसा चीज़ शायद मुझे लगता है इनका टाइपो एरर है। यहाँ पर देखिए मनी कंट्रोल ने क्या कहा है, जो in September RBI extended the loan moratorium till December thirty first. Money control ने ये भी बात कह दी है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। यदि आप लोगों को जानकारी में है जो क्या RBI ने ऐसा कुछ किया है तो ऐसा मुझे नहीं लगता, नहीं ये इनका टाइपो एरर यानी टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है, ठीक है। इकतीस दिसंबर तक तो अभी हम लोगों के नॉलेज में है ही नहीं, इकतीस दिसंबर तक RBI ने कब moratorium को एक्सटेंड किया, ठीक है। तो खैर ये टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है इनकी, आप लोग देख लो, ये सारे इसको ये इग्नोर कर सकते हैं या फिर आप जैसा भी हो। लेकिन इस भी आपने जान लिया जो अभी भारत सरकार इस चीज़ पर विचार कर रही है, जो आपका लोन को अभी एनपीए फ़िलहाल नहीं होगा। और अभी जहाँ तक इस वीडियो के माध्यम से आप जान लो, मेरा अपना एनालिसिस कहता है जो अभी आपका लोन और छः महीने तक, समझ रहे हो बात को, मैक्सिमम सिक्स मंथ तक, यानी चार एक सौ एक सौ बीस दिन से, एक सौ बीस दिन का मतलब क्या होगा, फोर मंथ, चार से छः महीना तक आपका लोन अभी एनपीए नहीं होगा, ठीक है। अपने आप में बहुत बड़ी बाहर राहत वाली बात है। और सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी अब, इसी के अनुसार सुप्रीम कोर्ट, मुझे लगता है ये सारी बातें जो अभी मीडिया में आई है, प्रेस में आई है, तो ये सारी बातें जो है सुप्रीम कोर्ट की नज़र में भी हो। सुप्रीम कोर्ट में भारत सरकार पहले ही कह चुकी होगी जो ये सारी चीज़ें हम करने जा रहे हैं, तो अब सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट होगा, फाइनल जजमेंट, फाइनल ऑर्डर, ये इसी के अनुसार इसी के अनुसार होगा। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में ये सुप्रीम कोर्ट से जजमेंट वगैरह आने में, और अब जान लो मैं बता देता हूँ सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट कब आएगा। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट दोस्तों मैं अभी दिखाता हूँ आपको प्रूफ, उसके बाद मैं बात करूँगा। देखिए फाइनेंस बजट जो है भारत सरकार का, यानी दे, अपने देश का, भारत सरकार इंडिया का, ये फाइनेंस बजट अभी आने वाली है एक फरवरी 2021 को प्रेजेंट होगा, ठीक है। प्रोड्यू एक, एक फरवरी दो हज़ार, एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस को आएगा। तो आप ये मान के चलिए जो एक फरवरी 2021 या इससे पहले, ठीक है, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ सकता है, लेकिन अभी इस वीक में आने की संभावना कम लग रही है, ठीक है, आ जाए तो अच्छी बात है। लेकिन अब ये अपने आप में बहुत बड़ी राहत वाली बात मैंने बता दिया। अब ये सारी चीज़ भारत सरकार कर रही है, एनपीए का जो क्लासिफिकेशन है, नॉर्म्स है, उसको चेंज करके 180 दिन कर दे तो बहुत अच्छी बात हुई, क्योंकि इनसे जो है आप लोगों को राहत भी मिलेगा। और ये सब क्या है यार, ये सब तो moratorium का ही एक तरह से बुरा इम्पैक्ट है, बुरा प्रभाव है, जो न moratorium लिया होता और ना इतना झमेला होता। और moratorium आया क्यों, ये तो कोरोना कोविड नाइन्टीन की वजह से ही आया। <coughs> समझ गए बात को, माफ़ी सॉरी। तो देख लीजिए अभी भारत सरकार ने काफ़ी राहत वाली बात करी है, तो देखते हैं क्या कुछ आता है। और फाइनेंस बजट जो है इसमें ज़रूर भारत सरकार ये सारी चीज़ प्रावधान करेगी और हंड्रेड परसेंट आप लोगों को राहत मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप इस चीज़ को सर्च कर सकते हैं, कैसे, गूगल पर जाना है, गूगल पर यहाँ पे डाल देना सीधा एनपीए क्लासिफिकेशन, यहाँ पे देख रहे हो एनपीए क्लासिफिकेशन आप डाल देना, और डालने के बाद इधर सर्च रिजल्ट में आ जाएगा आपके पास एनपीए क्लासिफिकेशन। जैसे सर्च करोगे तो ये देखिए ओपन हो रहा है, ओपन हो रहा है, ठीक है। ये इतना टाइम क्यों लग रहा लगा रहा है <clears throat> ये देखिए ये ओपन हो गया है।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन आर्टिकल आपको लेटेस्ट आर्टिकल दिखेगा। एक तो बिजनेस स्टैंडर्ड का यहाँ पे थर्टी डेज, यहाँ पर दूसरा है आपका मनी कंट्रोल का, तीसरा है सीएनबीसी का। तो आप तीनों को पढ़ सकते हो आप चाहो तो यहाँ पर। और बिजनेस स्टैंडर्ड का भी तो मैंने कल भी बता दिया था, और ये मनी कंट्रोल का अब मैंने आप डिटेल्स इस वीडियो में एनालिसिस कर दिया। अब आपको मुझे नहीं लगता जो अब किसी तरह की समस्या होगा, कोई भी bank loan वगैरह, बैंक वाला आपको nbfc loanapp वाला थ्रेटनिंग करता है, हरासमेंट करता है, धमकी देता है, आपको उनसे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हरास मानसिक रूप से आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बट ये कोशिश कीजिए जो उसका लोन आप लोग दे देने का, काम करने का, कुछ अर्निंग वगैरह आ जाएगा तभी तो आप भर पाएंगे उसका लोन, ठीक है। नहीं तो वो तो आप ही के लिए ब्याज वगैरह इकट्ठा होता रहेगा तो फिर आपके लिए सरदर्दी हो जाएगी, समझ गए। ये बात हो गई। अब दूसरी बात क्या होती है, दूसरी बात तो होती है, मैंने सारा चीज़ बता ही दिया, अब इसमें कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ भी अपडेट होगा तो हम आपके लिए लेके आएंगे, और अभी भी मैंने शॉर्ट में सारी चीज़ बताया है। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो में बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। वीडियो को शेयर वगैरह लाइक वगैरह कर लीजिए।